Hi everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आई होप आप ठीक होंगे। सो गाइस, आज का जो हमारा टॉपिक है वो पैक के बारे में नहीं है, ना कोई होम रेमेडीज के बारे में है, ना और कुछ है। आज का जो टॉपिक है दूध के बारे में है। अगर आप दूध इस तरीके से पिएंगी, अगर आप दूध डेली दूध पीते हो, डेली दूध पीना चाहते हो, तो इस तरीके से अगर आप इस दूध को पियोगे तो आपकी स्किन पे एक अच्छा सा glow आएगा। तो गाइस, सर्दियों में अगर हम इस तरीके से दूध पीते हैं तो हमारे शरीर में जो एनर्जी होती है, हमारे शरीर में जो एनर्जी ख़त्म होने लगती है, तो वो धीरे धीरे हमारी एनर्जी ठीक होती है और हमको क्या है कि कमज़ोरी महसूस नहीं होती है अगर हम इस तरीके से दूध पीते हैं तो। वैसे तो दूध पीना बहुत ज़रूरी होता है अपने शरीर के लिए, लेकिन अगर इस तरीके से हम दूध पियेंगे तो हमारे एनर्जी है वो धीरे धीरे रिपेयर होगी, हम अंदर से स्ट्रॉन्ग बनेंगे। और हमको क्या करना है, ये दूध डेली पीना है। तो हम वैसे भी सर्दियों में तो रोज़ दूध पीते ही हैं, लेकिन आपकी स्किन धीरे धीरे एकदम glow करने लग जाएगी, आपकी स्किन पे अच्छा सा glow आ जाएगा, आपकी स्किन इतना चमकने लग जाएगी। तो गाइस, इस दूध को कैसे बनाना है और मैंने इसमें क्या क्या यूज किया है और कैसे बनेगा, सब कुछ मैं भी डिटेल में बताऊंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए नए हो तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो और वीडियो को देख के एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और कैसे इस दूध को बनाते हैं वो देख लेते हैं।
तो गाइस, सबसे पहले हमको दूध गर्म करना है और दूध गर्म करने के बाद हमको इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर मिलाना है। हल्दी पाउडर हमको, अगर हम एक गिलास बना रहे हैं तो चुटकी भर हल्दी हमको लेना है। हमको अच्छे से गर्म कर लेना है। अच्छे से इसको उबाल आने के बाद थोड़ा ठंडा करने देंगे। ठंडा होने के बाद फिर मैं इसमें थोड़ा सा गुड़ मिला दूँगी। तो देखो, मैंने ये गुड़ लिया है और आप जितना दूध बनाओ उस हिसाब से आपको गुड़ लेना है। तो अब अच्छे से इसको मिला लेंगे, अच्छे से गर्म कर लेंगे और फिर मैं इसमें गिलास में डाल लूँगी दूध को। गरम गरम आपको डालना है। तो ये देखो, मैंने गिलास में डाल लिया दूध को। तो देखो, ये हमारा दूध बन के रेडी हो चुका है। बस आपको यही सब डालना है और आपका दूध बन के रेडी हो जाएगा। ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है। और सर्दियों में ये दूध आपके लिए बहुत अच्छा होने वाला है। आपके सर्दी जुकाम होता है, आपके कोई भी प्रॉब्लम होती है, वो सब कुछ ठीक होती है इस दूध से। तो आप देख सकते हो हमारा दूध बन के तैयार हो गया है।
तो गाइस हमारा दूध बन के रेडी हो चुका है। आपको इसको गरम गरम पीना है, ठंडा करके नहीं पीना है, नहीं तो सर्दियों में आपको अच्छा नहीं लगेगा। तो इस दूध को आप अपने बच्चों को भी दीजिए, आप अपने सभी फैमिली मेम्बर को आप ये दूध दे सकती है बना के। और इसके बहुत ही अच्छे फ़ायदे हैं, बहुत अच्छे फ़ायदे होने वाले हैं। और इस दूध को आप अगर रोज़ पियोगे ना तो रोज़ आपकी स्किन पर जो glow है वो अंदर से निखर के आएगा और अंदर से आपकी स्किन glow करेगी। तो आप इसको रोज़ बना के पीजिए, ये आपकी स्किन पे एक अलग ही निखार आएगा, अलग फ़र्क पड़ेगा।
सो गाइस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो जाते जाते वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस भी कर लो।